અયોધ્યાની અંદર ભગવાન શ્રી રામલલ્લાની પ્રાણ પ્રતિષ્ઠા થવા જઈ રહી છે, ત્યારે દેશભરમાંથી અને વિદેશમાંથી અનેક લોકો, સાધુ સંતો પણ અયોધ્યા પહોંચ્યા છે. અહીંયા આપણે વાત કરશું, મહારાષ્ટ્રથી આવેલા સાધુ સંતો છે, તેમની સાથે વાત કરીએ. જી, આપ કહાં સે આયે હો?
माहूरगढ़, माहूरगढ़ बाल संस्कार आश्रम माहूरगढ़।
માહુરગઢ. अब देखिए, प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव होने जा रहा है, तो अभी आप कैसा महसूस कर रहे हो?
बड़ा आनंद हो रहा है अभी ये इतने साल के बाद जो हमारा ये रामलला यहाँ पर पधारे हैं और इनका मंदिर हुआ है, इसके बारे में हम सब जनता, पूरी जनता बहुत खुश है, बड़ा आनंद ले रहे हैं और बहुत खुशी के साथ आ रहे हैं, आनंद लुटने आ रहे हैं, बहुत समाधान हो रहा है सबका।
अच्छा, आ, कई साल लग गए इस मंदिर बनाने में, अब मंदिर तो बनेगा, मंदिर बन गया है और प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, रामलला मंदिर में विराजेंगे और हम अभी इस धरती पे हैं, हम इनके साक्षी बने हैं, तो कैसा महसूस कर रहे हो?
ऐसा लग रहा है कि अब लौट कर यहाँ से जाना नहीं, जैसे गोपी आने बोले ना कि अभी घर जाने भूल गई बाट, तो वैसी गति हो गई और गोपिया की जैसे अब भक्तों की संतों की ऐसी हालत हो गई कि यहाँ आने के बाद अब रिटर्न अपने देश जाने की इच्छा भी नहीं हो रही। इतना आनंद महसूस हो रहा, इतना आनंद महसूस हो रहा, बता नहीं सकते।
अच्छा, भगवान राम का जो पूरा चरित्र है, पूरी जीवनी रही है, उनमें से कोई एक प्रसंग अगर आपको बहुत अच्छा लगता हो, बहुत आपके दिल के करीब हो, वो क्या है?
मतलब
मतलब पूरा जीवन जो भगवान श्री राम का था, राम लल्ला से लेके राजा धीराज राम तक, उसमें से कोई एक, कौन से राम आपको ज्यादा पसंद है? राम का कौन सा स्वरूप?
उनका स्वरूप कोई भी कम पसंद वाला तो है ही नहीं, वो उसमें कम ज़्यादा तो है ही नहीं। उनकी हर बातें, हर हर, हर बातें, हर कार्य उनको पसंद आने लायक ही है, नहीं आने का संभव ही नहीं इसमें।
अच्छा संत, आप हाँ हाँ, पूजा पूजा विधि किस तरह?
आपका पूजा विधि का पूछो, पूजा विधि क्या है?
हाँ हाँ,
मैं श्री महंत सुधीरदास महाराज, आप पहले ढंग से नाम नाम लेना। श्रीमंत सुधीरदास महाराज, नासिक काले Ram Mandir, अभी परसों मोदी मेरे मंदिर आए थे। तो आप यहाँ का पूजा का क्या आज का विधान है, दिन भर क्या पूजा होने वाली ये पूछो।
अच्छा, आ, आप ही बता दीजिए दिन भर क्या क्या पूजा विधान रहेगा, किस तरीके से होगा?
आज सुबह जो है प्रातः पूजन होगा और जो हवन का कार्य है उसका भी ग्रह हवन इत्यादि हवन होगा। चारों वेदों का पारायण का यहाँ पे होगा। भगवान का शर्करा अधिवासन होगा, भगवान को शर्करा में रखा जाएगा, उसके बाद में भगवान को पुष्प में रखा जाएगा और बाद में फल में रखा जाएगा। और जो प्रासाद, जो मंदिर बना हुआ है और मूर्ति, इसके ऊपर इक्यासी जो कलश है वो कलश में दिव्य औषधि रखी हुई है और औषधि से भगवान का और कलश का स्नपन विधि यहाँ पे संपन्न होगा। पूरे दिन जो भी स्थापित देवता है उनका हवन होगा और रात में भगवान की आरती, पूजन, मंत्र पुष्पांजलि इत्यादि पूजन संपन्न होगा।
अच्छा, आज पूरा दिन ऐसा पूजा विधि विधान रहे।
विधि आज का पूरा पूरा विधि विधान है।
अच्छा, तो अब साथ में ये भी बता दीजिए कि आपका मन कितना प्रफुल्लित है, कितना आनंदित है?
आ, मैं तो ऐसे कह रहा हूँ कि देव दुर्लभ एक शब्द है, देवताओं के लिए भी ये दो तीन दिन जो है वो दुर्लभ है और स्वर्ग से देवता भी अयोध्या जी आना चाहते हैं, तो हमारा जन्म सफल हो गया, यही हमारी भावना है। और हनुमान जी महाराज की कृपा से हम आज यहाँ आए हैं और आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हमारे मंदिर आए थे काले Ram Mandir में, और मैंने ही उनको दस दिन का जो संकल्प है उनका, जो बाईस तारीख तक चलने वाला है, वो दिया था। तो संयोगवश परसों के दिन भी हम आदरणीय मोदी जी को पूजा बोलने वाले हैं।
अच्छा, अब मुझे आप ये बताइए, ये जो हनुमानगढ़ी यहाँ पे है, तो हनुमानगढ़ी की क्या कहानी है?
ऐसा है कि भारत में जितने भी हनुमान जी महाराज के मंदिर हैं उसमें सबसे प्रमुख मंदिर हनुमानगढ़ी का है और शाश्वत आज भी हनुमान जी महाराज वहाँ किले पे बैठ के ये पूरे अयोध्या की रक्षा करते हैं, ऐसा भाव है। और सबसे प्रधान मंदिर जो हम लोग जो अखाड़े से आते हैं वो निर्वाणी अखाड़े का सबसे प्रमुख भारत का केंद्र है। हमारे गुरु महाराज भी वही रहते, श्री महंत ज्ञानदास जी महाराज, जो अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष, पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं, और हमारा निर्वाणी अखाड़े का वो गढ़ है।
अच्छा, महाराज जी, आखिर में आपसे पूछना चाहूँगा कि राम का जीवन और अभी ये कलयुग, तो लगता है कलयुग में त्रेता युग आ गया?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। आ, मन चंगा तो कटौती में गंगा। अगर आप शुद्ध है तो वही सब चलेगा। और आ, आप जो कह रहे थे अभी, एक हमारे महात्मा को प्रश्न पूछा कि महाराज जी आपका राम जी के एक प्रसंग बताइए। तो जब रावण को मार दिया था और पुष्पक विमान लेके जब पंचवटी में सीता मैया की बड़ी इच्छा थी कि यहाँ से मेरा हरण हो गया, तो जहाँ हमारा काले राम जी का मंदिर है वही पुष्पक विमान वापिस उतारा। और हनुमान जी महाराज कह रहे थे कि अंजनेरी वहाँ से एक चार किलोमीटर दूर मेरा जन्मस्थली है, आप चलिए। तो राम जी ने कहा कि भरत, अगर मैं शाम में अयोध्या नहीं पहुँचा तो भरत जी का अग्नि प्रवेश हो जाएगा, तो देरी हो जाएगी। लेकिन उन्होंने कहा कि जितनी अयोध्या मुझे प्रिय है उतना नासिक पंचवटी भी मुझे प्रिय है। और वहीं पे आ, हमारे काले राम जी का जो मंदिर का निर्माण हुआ, तो नासिक और अयोध्या, तो गोदावरी से शरयू तक मोदी कहाँ आए? नासिक आए, गोदावरी का पूजन किया, हमारे काले राम जी का पूजन किया और गोदावरी से शरयू तक ये जो एक उद्घोषणा हुई वो वहीं से चली है, इसीलिए 10 दिन आदरणीय प्रधानमंत्री 10 दिन का उपवास रख रहे हैं। जय श्री राम।
જય શ્રી રામ. તો આ રીતે તમામ લોકો અહીંયા પહોંચી રહ્યા છે અને પોતાના જીવનને ધન્ય માની રહ્યા છે, કારણ કે ઘણા વર્ષોના સંઘર્ષ બાદ હવે મંદિર બની ચૂક્યું છે અને મંદિરમાં ભગવાન શ્રી રામલલ્લા બિરાજમાન થવા જઈ રહ્યા છે. કેમેરામેન પિયુષ લેવા સાથે હિરણ રાજગુરુ, ABP Asmita, અયોધ્યા.